नमस्कार दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है एक फ्रेश न्यू एपिसोड में। दोस्तों, Train Gyan आप सबका स्वागत करता है। दोस्तों, कुछ टाइम पहले मेरे सब्सक्राइबर ने मेरे से पूछा था कि जनरल general coaches में ladies या फिर गर्ल जो है अकेले सफ़र कर रही है, उसके लिए वो safe है कि नहीं है। तो आज हम इसके बारे में इस video में बात करेंगे कि क्या एक्चुअली में safe है या फिर नहीं है ladies के लिए खासकर। तो चलिए शुरू करते हैं आज की video को फटाफट। दोस्तों, एक गुजारिश करना चाहूँगा, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ घंटे को भी दबाना ना भूलिएगा। तो बात करें general coaches की, तो इंडियन रेलवे general coaches इसलिए बनाए और इसलिए रखे कि ताकि जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते हैं टिकट स्लीपर क्लास का भी, वो लोग, और या जो लोग जिनको किसी जल्दी में जाना है, या किसी जैसे कोई शादी है, कुछ है, टिकट नहीं मिल रही है, या फिर जैसे एक्चुअली किसी की डेथ हो गई, कुछ हो गया, उसमें उसको अर्जेंट निकलना पड़ रहा है और उसके पास टिकट नहीं है, तो वो जनरल टिकट लेके जा सकता है। इसलिए general coaches का निकाला गया। और शुरू में पहले general coaches ही चलते थे इंडियन रेलवे में, धीरे धीरे विकास हुआ, स्लीपर आया, थर्ड एसी आया, सेकंड एसी आया, फर्स्ट एसी आया, इस तरीके करके सारे आए। तो इंडियन रेलवे के अंदर करीबन 24 कोचेज़ की ट्रेन लगती है, आमतौर पे कम हो जाती है, मगर मैक्सिमम 24 रहती है पैसेंजर ट्रेन की। तो दोस्तों, उसमें से पहले क्या होता था, शुरू के चार डब्बे या तीन डब्बे जनरल के होते थे और लास्ट के तीन डब्बे चार डब्बे जनरल के होते थे। बट आजकल क्या है कि बहुत ट्रेनों में आपने देखा होगा जिसमें आगे जनरल डब्बे नहीं है या पीछे है, या जिनमें पीछे है तो उनमें आगे नहीं है, इस तरह की आजकल हो रही है। इसके ऊपर भी एक अलग से video बनाऊंगा ऐसा क्यों हो रहा है। अभी हम बात करते हैं जो टॉपिक था कि ladies या गर्ल्स के लिए जनरल डब्बे में सफ़र करना ठीक है कि नहीं है। देखा जाए दोस्तों तो कोई ऐसे रूट पर ट्रेन चल रही है मैं जहाँ पे ज़्यादा भीड़ भाड़ नहीं रहती, तो वहाँ पे ladies आराम से दिन में सफ़र कर सकती है। रात में वैसे कर सकती है, कोई ऐसी दिक्कत नहीं है, लोग रहते हैं, मगर अगर हम सेफ साइड पे देखें तो रात में सफ़र करना थोड़ा अच्छा नहीं रहेगा लेडीज़ों के लिए, क्योंकि अगर वो अकेली हैं और अकेली सफ़र कर रही हैं तो दिन के सफ़र में क्या होता है कि लोग रहते हैं, आरपीएफ भी पूरा, स्टेशन भी पूरा भरा रहता है और सब कुछ रहता है, तो वहाँ पे हर चीज़ आपको आराम से दिखेगी और हर चीज़ में कोई मतलब ये नहीं रहेगा। अगर दोस्तों आप दिन में सफ़र करते हैं, मतलब जो ladies अगर दिन में सफ़र कर रही है तो उसको ज़्यादा परेशानी झेलने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि दिन में जो होता है हर चीज़ चहल पहल रहती है और हर चीज़ का वो रहता है। बट रात में क्या होता है, कितनी बार ट्रेन कहीं सुनसान जगह पे रुकी हुई है या फिर कोई छोटे मोटे स्टेशन पे रुकी हुई है जहाँ पे ट्रेन, जहाँ पे कोई आदमी भी नहीं है ना कुछ है, ज़्यादा लोग भी नहीं है, तो रात में थोड़ा सफ़र करना थोड़ा मुश्किल है। और मैंने बहुत लोगों से इस बारे में पूछा तो उन्होंने भी यही जवाब दिया कि दिन में सफ़र करने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट रात में है। अगर कोई लेडी या कोई भी लड़की अगर सफ़र कर रही है ट्रेन के अंदर, अगर उसके अंदर रिजर्वेशन कंपार्टमेंट्स हैं, यानी कि थर्ड एसी है, स्लीपर है, फर्स्ट एसी का कोई सा भी कंपार्टमेंट है, मैं यही गुजारिश करूँगा कि वो जाके general कोच में ना बैठ के वो बेशक जनरल कोच की टिकट ले ले और जाके स्लीपर क्लास में बैठ जाए। इससे क्या होगा कि एक तो ladies है तो उनको सीट कहीं ना कहीं मिल जाएगी बैठने के लिए और सेफर भी रहेगी। टीटी आएगा अपना, इसलिए बोला दोस्तों स्लीपर क्लास में बैठने के लिए, क्योंकि स्लीपर क्लास में क्या रहेगा, एक तो वो सेफ रहेंगी पहली बात, और दूसरी बात उनको ऐसी कोई परेशानी भी नहीं होगी बैठने उठने की, ये सब होने की, क्योंकि आप जानते हैं जनरल डब्बे में भीड़ आपने देखी, अभी होली का टाइम है और होली के टाइम में आप जानते हैं जनरल में कितनी भीड़ है। कोई भी कहीं की भी ट्रेन पकड़ लो आप, अभी कितनी ट्रेनें तो अभी कैंसिल भी हो रही है। तो स्लीपर क्लास में उनको इतनी परेशानी नहीं होगी, साथ साथ उनको सीट्स भी कहीं ना कहीं मिल जाएगी, अरेंजमेंट कहीं हो जाएगा, और साथ साथ जो है उनको सेफ भी वो रहेगी और आराम से वो अपनी मंजिल तक पहुंच सकती है। अगर दोस्तों एक बात इसमें और पॉइंट जोड़ना चाहूँगा, अगर वो शॉर्ट जर्नी कर रही है, यानी कि 100 किलोमीटर 150 किलोमीटर तक का सफ़र कर रही है या फिर 50-40 किलोमीटर का सफ़र कर रही है, तो वो जनरल कोच में सफ़र कर सकती है, क्योंकि उसके लिए उतनी कोई बड़ी बात नहीं है, 3 से 4 घंटे में वो अपने डेस्टिनेशन पहुंच जाएगी, बट वो दिन के अंदर। रात में मैं कहता तो नहीं हूँ नहीं करने के लिए, बट कुछ लोग होते हैं जो करते हैं और कुछ लोग इसके ऊपर विरोध भी करेंगे कि रात में कोई ऐसी दिक्कत नहीं होती है, मगर मैं अपने तरफ से बोल रहा हूँ कि रात में करना थोड़ा डेंजर रहेगा एज़ कंपेयर टू दिन में। और अगर आप लंबी दूरी तय करना चाहते हैं, मान के चलिए आप 200 किलोमीटर, 500, 600, 1000 किलोमीटर की सफ़र करना चाहते हैं, तो आप सबसे अच्छा ऑप्शन रहेगा आप जनरल टिकट लीजिए। ladies जो खासकर है, ladies और गर्ल्स, जनरल टिकट ले और जाके स्लीपर कोच में जाके वहाँ पर टीटी से बोले कि मुझे कोई सीट अवॉइड प्रोवाइड करवा दीजिए, मैं उस पर शिफ्ट हो जाती हूँ, या फिर सीट नहीं मिले तो वहाँ पे बहुत लोग होते हैं जो आपको आराम से आपको बैठने बैठने के लिए आपको देंगे। तो इससे क्या होगा कि जनरल डब्बे में आपको भीड़ भाड़ से बच जाओगे, दूसरी बात आप सेफ रहोगे, आपका सामान भी सेफ रहेगा। तो इस तरीके से, क्योंकि जानते हैं कि ladies सब ज्वेलरीज भी ज़्यादा पहनती है, तो क्या हो सकता है कि ट्रेन के अंदर जनरल बोगी में कोई कुछ ऐसे लोग चढ़ जाए कि जिन्होंने जो स्नैचिंग कर ले या कुछ कर ले, तो इस तरीके की घटना को ये चीज़ बच सकती है। तो दोस्तों एक छोटी सी video थी इसके ऊपर, I hope आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको अच्छी लगी तो इसे लाइक कमेंट और शेयर करना। Thank you for watching this video. Jai Hind, Jai Bharat.